Hello everyone, this is Dushyant Singh and welcome to Adhyayanadda the GS world. Modern history में हम मैसूर के विषय में पढ़ रहे थे और इससे संबंधित एक क्लास आप पहले देख चुके हैं जिसमें हमने हैदर अली और टीपू सुल्तान के विषय में बात की थी। आज का क्लास उसी टॉपिक से रिलेटेड दूसरा क्लास है और इसमें हम बात करने वाले हैं आंग्ल मैसूर युद्धों के विषय में। इस क्लास में आपको ये जानने को मिलेगा कि आंग्ल मैसूर युद्धों के कारण क्या थे, उनकी पृष्ठभूमि क्या रही थी, साथ-साथ उनके कौन-कौन से परिणाम निकले, इन सभी के बारे में विस्तृत रूप से चर्चा आज हम इस क्लास में करने वाले हैं। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध के विषय में। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध की समयावधि की बात करें तो इसकी समयावधि मानी जाती है सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी से लेकर के सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी तक। दो साल के अंतराल में यह युद्ध लड़ा गया। इसके कारणों पर अगर नज़र डालें तो सबसे प्रमुख कारण इसका यही था कि हैदर अली जो था वो अंग्रेज़ों को तो वैसे ही घास नहीं डालता था, लेकिन अंग्रेज़ों के जो प्रबल प्रतिद्वंदी थे फ्रांसीसी, फ्रांसीसियों से इसका जो व्यवहार था वो काफ़ी मित्रवत था। उनके टर्म्स जो थे फ्रांसीसियों के और हैदर अली के काफ़ी अच्छे थे, तो इस वजह से अंग्रेज़ हैदर अली से वैसे ही नाराज़ थे और इसके राज्य पर आक्रमण करने की योजना बना रहे थे। उधर मद्रास की जो अंग्रेजी सरकार थी और कर्नाटक के नवाब के बीच में पहले से ही मैसूर को लेकर के सीमा विवाद चल रहा था, तो इसी को ध्यान में रखते हुए मद्रास सरकार ने क्या किया, निज़ाम, मराठे इन दोनों को अपने साथ मिलाया और हैदर के विरुद्ध एक संधि की, एक त्रिगुट बनाया। ठीक है, हैदर को पराजित करने के लिए मद्रास सरकार ने क्या किया, निज़ाम और मराठों के साथ में मिलकर के एक त्रिगुट संधि की। जब हैदर अली को इस चीज़ के बारे में पता चला तो उसने क्या किया, मराठों को प्रलोभन दिया। ठीक है, मराठों को उसने 35 लाख रुपए दिए और इस त्रिगुट को भंग कर दिया, यानी मराठों को इस त्रिगुट से उसने अलग कर दिया। अब कौन बचा, निज़ाम और अंग्रेजी सरकार। अंग्रेजी सरकार का जो सेना का संचालन करने वाला सेनापति था जोसेफ स्मिथ। निजाम और जोसेफ स्मिथ ने मिलकर के मैसूर पर आक्रमण किया। निजाम और जोसेफ स्मिथ ने मिलकर के मैसूर पर आक्रमण किया, लेकिन निजाम पर नवाब मोहम्मद अली के भाई महफूज खां द्वारा दबाव बनाया गया। नवाब मोहम्मद अली जो कि कर्नाटक का नवाब था, और कर्नाटक के नवाब का तो पहले से ही अंग्रेजी सरकार के साथ विवाद चल रहा था सीमा को लेकर के, लेकिन जो मोहम्मद अली था ये हैदर का समर्थक था। ठीक है, और किसका भाई था, महफूज खां का भाई था। ठीक है, और महफूज खां के टर्म्स निज़ाम से थे, तो महफूज खां के द्वारा निज़ाम पर दबाव बनाया गया कि आप हैदर के विरुद्ध युद्ध में शामिल ना हो। ठीक है, तो फिर क्या हुआ, निज़ाम जो था वो हैदर से मिल गया, फिर अकेला बचा जोसेफ स्मिथ। तो सत्रह सौ सड़सठ में जोसेफ स्मिथ ने जो है आक्रमण किया था मैसूर पर और हैदर और निजाम की संयुक्त सेना को इसने पराजित भी किया, ठीक है। और ये युद्ध कहाँ पे हुआ था? चंगमा घाट एवं त्रिनोमाली में ये युद्ध हुआ था, जिसमें जोसेफ स्मिथ ने हैदर और निजाम को संयुक्त रूप से पराजित कर दिया था। लेकिन ये युद्ध यहीं पर समाप्त नहीं हुआ था। हैदर ने फिर भी युद्ध जारी रखा और आगे चल के उसके एक साल बाद ही मंगलौर एवं अन्य स्थानों पर हैदर अली ने कब्जा कर लिया। इसके साथ साथ फिर उसके एक साल बाद सत्रह सौ उनहत्तर में हैदर ने जो है मद्रास के आसपास के क्षेत्रों को भी जीत लिया। वो मद्रास के पास तक पहुंच गया, कह सकते हैं कि मद्रास के बिल्कुल द्वार तक पहुंच गया था हैदर अली। और मद्रास जो था वो अंग्रेज़ों का गढ़ माना जाता था। अंग्रेज अंग्रेज़ वहाँ पर पहले से ही अपना जो है वर्चस्व कायम किए बैठे थे। तो इससे अंग्रेज़ों की जो प्रतिष्ठा थी उसको काफ़ी आघात पहुंचा और कह सकते हैं कि इस युद्ध का समापन हुआ, अंग्रेज़ संधि के लिए बाध्य हुए और यह युद्ध जो है मद्रास की संधि के द्वारा समाप्त हुआ, ठीक है। तो एक प्रश्न यहाँ से ये भी बन जाता है कि जो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध था वो किस संधि के द्वारा समाप्त हुआ था? तो वो मद्रास की संधि के द्वारा समाप्त हुआ था। मद्रास की संधि हुई थी 4 अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर को, ठीक है। किस किस के बीच में? अंग्रेज़ों और हैदर अली के बीच में। अब मद्रास की संधि की शर्तें क्या-क्या थीं, तो इसकी शर्तों पर थोड़ा नज़र डालते हैं। इस संधि की शर्तें थीं कि जो कैदी थे और जो जीते हुए स्थान थे दोनों पक्षों के द्वारा, यानी जब हैदर और अंग्रेज़ों के बीच में युद्ध हुआ था तो कुछ सैनिक, हैदर के सैनिक भी अंग्रेज़ों ने बंदी बनाए थे, उधर से हैदर अली ने भी अंग्रेज़ों को कुछ को बंदी बनाया था। तो उनके जो कैदी थे एक दूसरे के पास, उनको अदला बदली कर दी जाए, उनको वापस कर दिया जाए। इसके साथ साथ जो जो क्षेत्र एक दूसरे ने एक दूसरे के क्षेत्र जीते हैं उनकी भी अदला बदली कर दी जाए। ये पहली शर्त थी मद्रास की संधि की। इसके साथ साथ अंग्रेज़ों ने ये वादा किया था हैदर अली के साथ कि अगर आपके आक्रमण, आपके राज्य पर कोई भी बाहरी शक्ति का आक्रमण होता है तो वो जो है अंग्रेज़ जो हैं तुम्हारी हेल्प करेंगे, ठीक है। अंग्रेज़ों ने हैदर अली को किसी भी दूसरी शक्ति के आक्रमण के विरुद्ध सहायता देने का वचन दिया था। निष्कर्ष क्या निकले इसके? निष्कर्ष ये निकले कि संधि की शर्तें हैदर के पक्ष में रहीं, ठीक है। अंग्रेज़ों की प्रतिष्ठा एवं अजेयता को काफ़ी धक्का लगा, क्योंकि हैदर अली ने उन्हीं के घर में घुस करके, घर तो वैसे हमारा ही था, सब हम भारत में ही अंग्रेज राज्य करते थे, लेकिन इसको हम कह सकते हैं कि मद्रास जो था, मद्रास को पहले से ही उनकी कंडीशन जो थी मद्रास के अंदर वो काफ़ी अच्छी थी। तो हम कह सकते हैं कि हैदर ने उनके गढ़ में जाकर के, उनके द्वार पर जाकर के संधि की शर्तें निश्चित की थी। तो इससे कहीं ना कहीं अंग्रेज़ों की प्रतिष्ठा को, उनकी अजेयता को काफ़ी धक्का पहुंचा था। बात करते हैं द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के विषय में। इसकी समयावधि 1780 से लेकर के सत्रह सौ चौरासी तक मानी जाती है। इसका कारण क्या था? जो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था, आप जानते हैं, उसका समापन मद्रास की संधि के द्वारा हुआ था। और मद्रास की संधि में यह क्लियर किया गया था कि हैदर के राज्य पर अगर किसी भी बाहरी शक्ति के द्वारा आक्रमण होता है तो अंग्रेज उसकी सहायता करेंगे। तो मद्रास सरकार ने सत्रह सौ उनहत्तर में जो मद्रास की संधि हुई थी उसका पालन नहीं किया था। और इसका उदाहरण कहाँ देखने को मिलता है? सत्रह सौ इकहत्तर में मराठों ने 1771 में मराठों ने हैदर के राज्य पर आक्रमण कर दिया, लेकिन अंग्रेजों ने उसकी कोई सहायता नहीं की थी। और यहाँ हम कह सकते हैं कि उन्होंने मद्रास की संधि का उल्लंघन किया था, तो इससे हैदर नाराज़ हो गया। ठीक है, अब बात कर लेते हैं हैदर, निजाम और मराठों के त्रिगुट के बारे में। हैदर, निज़ाम, हैदराबाद का निज़ाम और मराठों के एक त्रिगुट बना, और ये किसके द्वारा संगठित किया गया? हैदराबाद के निज़ाम के द्वारा संगठित किया गया, क्योंकि जो निज़ाम जो था, निज़ाम पहले से ही अंग्रेज़ों से नाराज़ था क्योंकि वो पराजित हुआ था अंग्रेज़ों के द्वारा। और दूसरा कारण ये था कि जो मराठे थे, मराठे मराठे इसलिए अंग्रेज़ों से नाराज़ थे क्योंकि वारेन हेस्टिंग्स का आपने नाम सुना होगा, वारेन हेस्टिंग्स, उसकी जो हस्तक्षेप की नीति थी उससे मराठे जो है खुश नहीं थे। और वारेन हेस्टिंग की जो हस्तक्षेप की नीति थी वो महाराष्ट्र में भी जारी थी। वो महाराष्ट्र में भी मराठों के जो क्षेत्र थे, मराठों के जो एरियाज़ थे, वहाँ भी वह जो है अपना हस्तक्षेप दिखा रहा था। तो इस वजह से मराठे भी अंग्रेज़ों से नाराज़ थे। तो इस वजह से क्या हुआ, निज़ाम, मराठे और हैदर, इन तीनों का त्रिगुट बनता है, तीनों एक साथ मिल जाते हैं। ठीक है, हैदर, निज़ाम और मराठों की शक्ति जो है आपस में मिल जाती है। इसके बाद में हैदर अली की अर्काट विजय जुलाई 1780, इसके बारे में बात करते हैं। अंग्रेज़ों ने क्या किया, फ्रांसीसी बंदरगाह माही पर आक्रमण कर दिया। अंग्रेज़ों ने फ्रांसीसी बंदरगाह माही पर आक्रमण कर दिया और ये बंदरगाह हैदर के राज्य में पड़ता था। और हैदर के लिए इस बंदरगाह की इम्पोर्टेंस इसलिए ज़्यादा थी क्योंकि हैदर की जो भी सेना थी उनके लिए आ, कह सकते हैं हम ज़रूरी या आवश्यक सामान जो था, रसद सामग्री थी, वो इसी बंदरगाह से जाती थी। ठीक है, तो सैनिकों के लिए आवश्यक सामग्री का प्रमुख केंद्र था माही बंदरगाह, और इसी पर किसने आक्रमण कर दिया, अंग्रेज़ों ने। ठीक है, और इसका एक रीज़न हम यहाँ से ये भी लगा सकते हैं कि हैदर और फ्रांसीसी दोनों आपस में दोनों के टर्म्स अच्छे थे। ठीक है, और बंदरगाह भी फ्रांसीसियों का था, हैदर के राज्य में था, अंग्रेज़ों ने आक्रमण किया तो इससे दोनों जो है लोग नाराज़ हो गए। तो हैदर इससे रुष्ट हुआ और उसके बाद में क्या होता है, हैदर ने अर्काट पर आक्रमण कर दिया। ठीक है, अर्काट पर जब हैदर ने आक्रमण किया तो कर्नल वेली और हेक्टर मुनरो के नेतृत्व में अंग्रेजी सेनाएं आईं। ठीक है, एक साइड से कर्नल वेली के नेतृत्व में सेना आई, एक साइड से हेक्टर मुनरो के नेतृत्व में सेना आई। अगर वे दोनों सेना मिल जाती तो हो सकता है इस युद्ध का परिणाम कोई दूसरा परिणाम होता, लेकिन हैदर ने क्या किया, इन दोनों सेनाओं को आपस में मिलने नहीं दिया। ठीक है, दोनों सेनाएँ आपस में मिल नहीं पाई और उन्होंने एक एक करके जो है पहले सबसे पहले कर्नल वेली से युद्ध होता है हैदर का, और अरंदी के युद्ध में कर्नल वेली को हैदर के द्वारा पराजित कर दिया जाता है। जब ये खबर हेक्टर मुनरो जो दूसरी तरफ से आ रहा था हैदर पर आक्रमण करने के लिए, उसको पता चलती है तो वो वैसे ही भयभीत हो जाता है और अपनी सारी युद्ध सामग्री को फेंक कर वहाँ से भाग जाता है। ठीक है, अब जो त्रिगुट बना था हैदर, निजाम और मराठों का, हैदर, निजाम और मराठों की शक्ति का जो मिलन हुआ था उसमें अब विखंडन होता है। अंग्रेज़ों ने षड्यंत्र के द्वारा इस त्रिगुट का विखंडन किया। निज़ाम जो था, निज़ाम को इन्होंने क्या किया, अंग्रेज़ों ने अंग्रेज़ों ने इसे गुंटूर का क्षेत्र दे दिया और हैदर से अलग कर दिया। मराठों के साथ में अंग्रेज़ों की सालबाई की संधि हुई थी, ठीक है। अंग्रेज और मराठों के बीच में सालबाई की संधि हो गई तो मराठे भी जो है हैदर के त्रिगुट से अलग हो गए। तो मराठे भी जो है सालबाई की संधि के द्वारा इस त्रिगुट से अलग हो जाते हैं। फिर होता है पोर्टोनोवा का युद्ध। पोर्टोनोवा का जो युद्ध था, ये इस समय पर जो गवर्नर जनरल था वारेन हेस्टिंग्स था। वारेन हेस्टिंग्स ने आयरकूट के नेतृत्व में हैदर पर आक्रमण करने के लिए एक सेना भेजी। फिर युद्ध होता है और इस युद्ध में हैदर अली पराजित हो जाता है। सत्रह सौ बयासी में इसकी मृत्यु हो जाती है क्योंकि वह इस युद्ध में बुरी तरह से घायल हो चुका था। तो सत्रह सौ बयासी में हैदर अली की मृत्यु हो जाती है। यहाँ से ये हम ये कह सकते हैं कि प्रश्न पूछा जा, जा सकता है कि हैदर अली की मृत्यु किस आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान हुई थी? तो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान हैदर अली की मृत्यु हुई थी। लेकिन यह युद्ध जो था ये यहीं पर समाप्त नहीं हुआ। हैदर अली का पुत्र था teepu sultan, उसने इस युद्ध को जारी रखा और टीपू ने सत्रह सौ तिरासी में ब्रिगेडियर मैथ्यूज को हरा करके, पराजित कर करके और उसके सैनिकों को भी जो है सेना सहित बंदी बना लिया। अंग्रेजों ने टीपू से फिर मंगलौर की संधि की सत्रह सौ चौरासी में और इस युद्ध का समापन हुआ, यानी द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध का समापन मंगलौर की संधि के द्वारा होता है। ये जो संधि हुई थी लॉर्ड मैकार्टनी एवं टीपू के मध्य हुई थी, ठीक है। दोनों पक्षों ने एक दूसरे के जो जीते हुए क्षेत्र थे वो वापस कर दिए थे, ये मंगलौर की संधि में प्रावधान थे। इसके बाद में फिर आगे चलकर होता है तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ नब्बे से सत्रह सौ बानवे तक। इसका कारण क्या था कि जो मंगलौर की संधि हुई थी, teepu sultan मंगलौर की संधि से सेटिस्फाई नहीं था, संतुष्ट नहीं था। वह जानता था कि भविष्य में अंग्रेजों से युद्ध होना ही होना है, क्योंकि दोनों पक्ष जो थे वो दक्कन पर पहले से ही विजय प्राप्त करने की इच्छा रखते थे। दोनों ही पक्ष जो थे वो दक्कन पर विजय प्राप्त करना चाहते थे। तो फिर टीपू ने पहले से ही इसकी तैयारी करना प्रारंभ कर दिया। टीपू ने फ्रांस और कुस्तुनतुनिया में अपने दूत भेजे, ठीक है। टीपू ने फ्रांस और कुस्तुनतुनिया में सपोर्ट के लिए, अपनी खुद की सपोर्ट के लिए दूत भेजना प्रारंभ किया। जब ये बात अंग्रेज़ों को पता चली तो वो इससे बड़ा रुष्ट हो गए, ठीक है, टीपू से रुष्ट हो गए। टीपू की एक इसका रीज़न यही बोल सकते हैं कि टीपू की इच्छा थी, दो दुर्ग थे क्रेंगनूर और आईकोटा के। क्रेंगनूर और आईकोटा के दो दुर्ग थे जो डचों के पास थे। टीपू की इच्छा थी इन दोनों दुर्गों को खरीदना, लेकिन क्या होता है कि ये दोनों दुर्ग थे वो किसने खरीद लिए? त्रावणकोर के राजा ने खरीद लिए। आईकोटा और क्रेंगनूर के जो दुर्ग थे वो त्रावणकोर के राजा ने खरीद लिए और त्रावणकोर राज्य पहले से ही अंग्रेजों का समर्थक राज्य था, ठीक है, वो अंग्रेजों को सपोर्ट करता था। तो टीपू को जब ये बात पता चली कि वो जिन दुर्गों को वो खरीदना चाहता था क्रेंगनूर और आईकोटा के, वो त्रावणकोर के राजा ने खरीद लिए, तो उसने गुस्सा होकर के क्या किया, त्रावणकोर पर आक्रमण कर दिया। जब त्रावणकोर पर टीपू का आक्रमण हुआ, क्योंकि त्रावणकोर अंग्रेजों का सपोर्टिव जो है स्टेट था, तो इससे जो कार्नवालिस था, लॉर्ड कार्नवालिस, वो बड़ा नाराज़ हुआ। तो कार्नवालिस ने क्या किया, कार्नवालिस, मराठा और निजाम, इन तीनों ने मिलकर के, तीनों की संयुक्त सेना ने मिलकर के श्रीरंगपट्टनम के दुर्ग का घेरा डाला, ठीक है। लेकिन युद्ध नहीं हुआ। श्रीरंगपट्टनम दुर्ग का घेरा डाला और टीपू को जब लगा कि अब इन तीनों की संयुक्त शक्ति से वो युद्ध नहीं कर सकता है, तो फिर यहाँ पर पे क्या होती है, shreerangpattam ki sandhi हो जाती है अंग्रेजों और टीपू के बीच में। shreerangpattam ki sandhi सत्रह सौ बानवे में हुई थी और इससे टीपू को बहुत बड़ा नुकसान देखने को मिला था। टीपू को अपने साम्राज्य का जितने भी उसका क्षेत्र था उसका लगभग आधा भाग उसको अंग्रेज़ों और उनके सहयोगियों को देना पड़ा, साथियों को देना पड़ा और तीन करोड़ रुपए को युद्ध क्षति के रूप में देने पड़े। और इसके संबंध में जो वो पूरे पैसे नहीं दे पाया था teepu sultan, तो क्या किया कार्नवालिस ने, उसके दो पुत्र थे, उन दोनों को बंधक बना करके अपने पास रखा और कब तक रखा, जब तक वो पैसा नहीं दे तब तक वो उसके पास बंधक के रूप में रहेंगे, ऐसा प्रावधान किया गया, क्योंकि टीपू ने धनराशि जो थी वो तुरंत नहीं दी थी। अब इतना बड़ा क्षति पहुंची टीपू के साम्राज्य को, टीपू को आर्थिक हानि हुई, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, उसकी अर्थव्यवस्था, सैन्य संगठन, सुरक्षा सारी तितर बितर हो गई। और इस संबंधी के, सॉरी, इस संधि के संबंध में कार्नवालिस की एक कोटेशन है। कार्नवालिस ने ये कहा था इस संधि के बारे में कि अपने मित्रों को हमने अधिक भयानक बनाए बिना अपने शत्रु को फलदायक रूप से लंगड़ा कर दिया था। तो ये जो है कोटेशन भी कभी-कभी पूछ ली जाती है कि यह किसने कहा था कि अपने मित्रों को हमने अधिक भयानक बनाए बिना ही अपने शत्रु को फलदायक रूप से लंगड़ा कर दिया है। तो ये कार्नवालिस की उक्ति थी और कब कहा था इसने, shreerangpattam ki sandhi के बाद। कार्नवालिस के बाद में गवर्नर जनरल कौन बनता है, जॉन शोर बनता है। और जॉन शोर जो था इसने मैसूर में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लिया, इसने मैसूर के प्रति अहस्तक्षेप की नीति अपनाई और इसीलिए इसको जॉन शोर को अहस्तक्षेप की नीति का जन्मदाता माना जाता है। ये प्रश्न भी पूछा जाता है। बात करते हैं चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध के विषय में। ये हुआ था 1799 में, 1799 में। इसका कारण क्या था, 1799 में टीपू द्वारा लॉर्ड वेलेजली के सहायक संधि के प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया था। यानी जॉन शोर के बाद में जो गवर्नर जनरल बना था वो लॉर्ड वेलेजली बन, बना था। और लॉर्ड वेलेजली किसके लिए फेमस है, सहायक संधि के लिए फेमस है, ठीक है। तो लॉर्ड वेलेजली ने टीपू के पास भी सहायक संधि का प्रस्ताव भेज दिया था, लेकिन टीपू ने इसे अस्वीकार कर दिया। इससे वेलेजली ने नाराज़ होकर के युद्ध की घोषणा कर दी टीपू के विरुद्ध, ठीक है। टीपू का जो क्षेत्र था मैसूर, इस पर दो तर, दो तरफ से आक्रमण हुआ, ठीक है। पूर्व से इस पर आक्रमण किया था जनरल हैरिस और वेलेजली की संयुक्त सेनाओं के द्वारा, और पश्चिम से इस पर आक्रमण हुआ जनरल स्टुअर्ट के द्वारा, ठीक है।
अब अलग-अलग युद्ध होते हैं मैसूर के संबंध में, जो युद्ध होते हैं यहाँ पर जो अलग-अलग युद्ध होते हैं, सदासीर के युद्ध में जनरल स्टुअर्ट के द्वारा टीपू को हराया गया और फिर मलावली के युद्ध में जनरल हैरिस और वेलेजली के द्वारा टीपू को हराया गया, यानी टीपू दोनों तरफ से हार गया। और 1799 में अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम पर अपना अधिकार कर लिया। श्रीरंगपट्टनम पर अंग्रेजों ने 1799 में अपना अधिकार कर लिया। टीपू के दोनों पुत्रों को पेंशन दे दी गई। मैसूर का राज्य अंग्रेजों ने अपने संरक्षण में लेकर के वाडियार वंश के 2 वर्ष के बालक कृष्णराज को राजा बना दिया। ठीक है, 1799 में टीपू की मृत्यु हो गई। श्रीरंगपट्टनम के द्वार पर लड़ते लड़ते टीपू वीरगति को प्राप्त हुआ। उसके दोनों पुत्रों को अंग्रेजों के द्वारा पेंशन दे दी गई और मैसूर का जो राज्य था वो किसको दे दिया गया, वाडियार वंश का एक छोटा सा बच्चा था कृष्णराज, उसको राजा बना दिया और उसको राजा बना करके अंग्रेजों ने जो मैसूर का पूरा राज्य था वो अपने संरक्षण में ले लिया। इस तरीके से यहाँ पे आपको चारों आंग्ल मैसूर युद्धों के बारे में जानने को मिला। आशा करता हूँ क्लास आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।